तो आज हम पढ़ेंगे सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था के से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, यानी सल्तनत काल में कौन कौन से विभाग थे, उनके जो प्रमुख थे या जो उसमें बड़े अधिकारी थे उन्हें क्या कहते थे। तो आइए हम शुरू करते थे। तो केंद्रीय प्रशासन का मुखिया कौन होता था? जो सेंटर पावर जो होती है किसके पास होती थी? वो होती थी सुल्तान के पास। सुल्तान होता था मेन व्यक्ति जिसके पास संपूर्ण पावर होती थी। फिर सल्तनत काल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? तो साथ ही सल्तनत काल जो था उस काल में मंत्रिपरिषद को कहा जाता था मजलिस खलवत। क्या कहा जाता था? मजलिस खलवत सल्तनत काल में कहा जाता था। <clears throat> फिर अगला प्रश्न है, बार खास किसे कहते थे? तो साथियों जो बार ए खास होते थे उस स्थान को कहा जाता था जहाँ पर सुल्तान सभी दरबारियों को, सभी खाने को, फिर अमीरों को, मालिकों को तथा रईस लोगों को बुलाते थे। सैनिकों को और मालिकों रईस लोगों को बुलाते थे, उन्हें हम बारे खास कहते थे उस स्थान को। फिर फिर बा, बारे आज़म किसे कहा जाता था? तो साथियों बारे आज़म जो है वो ऐसे स्थान को कहा जाता था जहाँ पर सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था। सुल्तान जिस काम पर बैठ, जिस जगह पर बैठकर राज्य या देश के काम जो करता था उसे बारे आज़म कहा जाता था। ठीक है। फिर वज़ीर किसे कहते हैं? तो वज़ीर तो सभी जानते हैं प्रधानमंत्री को कहते हैं, और यह जो राजस्व विभाग का प्रमुख होता था, जो राजस्व विभाग के प्रमुख होता था तो उसे वज़ीर यानी प्रधानमंत्री कहा जाता था। फिर है मुशरिफ ए मुमालिक किसे कहते थे? तो मुशरिफ ए मुमालिक जिसे हम महालेखाकार, जिसे अकाउंटेंट कहते हैं हम, उसे कहते थे जो प्रांतों व अन्य विभागों से प्राप्त आय और व्यय का लेखा जोखा रखता था। मतलब इनकम और आउटकम का जो मनी पैसे होते थे उसका लेन देन का हिसाब रखने वाले को हम मुशरिफ मुमालिक कहते थे। ठीक है। फिर अगला प्रश्न है हमारा, मजूम आधार किसे कहते हैं? मजमू आधार किसे कहते हैं? तो उधार लिए गए धन का जो हिसाब किताब रखता था उसे मजमा मजूम आधार कहते थे, उधार लिए हुए पैसे का। फिर खजीन किसे कहते थे? तो खजीन जो किसे उसे कहते थे कोषाध्यक्ष, जिसे हम क्या बोलते हैं, ट्रेजर, ट्रेजरर जिसे बोलते हैं ना, उसे हम खजीन कहते थे सल्तनत काल में। <clears throat> फिर अरीज ए मुमलिक किसे कहते थे? तो अरीज ए मुमलिक जो था दीवान अर्ज अथवा सैनिक विभाग के प्रमुख अधिकारी को अरीज मुमलिक कहा जाता था, सैनिक विभाग का मुख्य अधिकारी। फिर अगला प्रश्न है, वकील ए दर किसे कहते थे? तो वकील ए दर जो है वो सुल्तान, जो सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखरेख करता था, सुल्तान की व्यक्तिगत उनके खाने पीने वगैरह समझ कुछ भी इसके बारे में जो देखभाल करता था उसे वकील दर कहते थे। फिर अगला प्रश्न है, सदर उस सुदूर किसे कहते थे? तो सदर और सुदूर किसे कहते थे? वह व्यक्ति जो धर्म विभाग और न्याय विभाग का प्रमुख होता था उसे सदर और सुदूर कहा जाता था, धर्म विभाग और न्याय विभाग का हेड। फिर काजिल उल कजात किसे कहते थे? तो काजिल उल कजात जो था वह जो सुल्तान के बाद न्याय करने का सर्वोच्च अधिकारी होता था, मतलब मुख्य न्यायाधीश जो होता था उस जमाने का, जो सुल्तान के नीचे होता था, उसे काजी उल कजात कहते थे। ठीक है। फिर अगला प्रश्न है, दीवाने खैरात किसे कहते थे? तो दीवाने खैरात एक विभाग था जिसमें अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं तथा लड़कियों को सहायता की जाती थी, ऐसा विभाग था जिसे दीवाने खैरात कहते थे। ठीक है। फिर दीवाने बंदगान किसे कहते थे? तो साथियों दीवाने बंदगान जो था वह विभाग जो दासों यानी गुलामों की देखभाल करता था उसे दीवाने बंदगान कहते थे। दास गुलामों से संबंधित बंदगान। फिर दीवाने इस्तिहाक किसे कहते थे? तो इस्तिहाक जो था वह विभाग जो पेंशन देता था लोगों को या अधिकारियों को, उसे हम दीवाने इस्तिहाक कहते थे। बरीद मुमालिक किसे कहते थे? तो बरीद मुमालिक जो था वो गुप्तचर विभाग के प्रमुख अधिकारी को कहता। गुप्तचर मतलब इंटेलिजेंट एजेंसी थी ना उस ज़माने की, उसे बरीद मुमालिक कहते थे। फिर अगला प्रश्न हमारा, दीवाने रि, रियासत किसे कहते थे? तो साथियों दीवाने रियासत जो था वह विभाग जो व्यापारियों पर नियंत्रण करता था और बाजार की व्यवस्था का संचालन करता था उसे दीवाने रियासत कहा जाता था। ठीक है। फिर अगला है शहनाए मंडी किसे कहते थे? तो शहनाए मंडी जो थे प्रत्येक बाजार के अधीक्षक जिसके पास खाद्यान्न बिक्री के लिए आता था, खाने के जो आन अन्न थे जिस बाजार में अधिकारी के पास जाते थे उसे शहनाए मंडी कहा जाता था। ठीक। फिर बरीद किसे कहते थे? बरीद जो बाजार में घूम घूम कर बाजार की व्यवस्थाओं का निरीक्षण करता था, बाजार में घूम घूम कर निरीक्षण करने वाले को बरीद कहा जाता था। फिर अगला प्रश्न है, नाप तोल करने वाले अधिकारी को क्या कहते थे? तो नाप तोल नाजिर नामक व्यक्ति जो था वो नाप तोल करने वाला अधिकारी कहलाता था सल्तनत काल में। मुनिहान किसे कहते थे? तो मुनिहान जो था वो गुप्त सूचना प्राप्त करने वाले व्यक्ति या अधिकारी को मुनहियान कहा जाता था, यानी इंटेलिजेंस सीक्रेट खबरों को लेने वाला। फिर परवाना नबीस किसे कहते थे? तो परवाना नबीस जो था जो वस्तुओं का परमिट जारी करता था उस अधिकारी को परवाना नबीस कहते थे। जो वस्तुएँ थी बाज़ार में या इधर उधर जाती थी उनको परमिट जारी करने वाले को परवाना नबीस कहते थे। चराई कर किसे कहते थे? तो दुधारू पशुओं पर जो लगाया जाने वाला कर था उसे चराई कर कहते थे। दुधारू पशु जो दूध देने वाले पशु होते हैं उन पर जो कर लगाया था शासन ने उसे चराई कर कहते थे। फिर गड़ी कर किसे कहते थे? तो जो गड़ी कर था वो घरों और झोपड़ियों पर लगाने जाने वाला कर था, जिसे हम प्रॉपर्टी टैक्स बोलते हैं ना लोकल भाषा में, उसी प्रकार का घरों और झोपड़ियों पर लगाए जाने वाला कर जो उसे गड़ी कर कहा जाता था। फिर उस्र कर क्या था? तो उस्र कर जो था वो मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि का कर था। प्रॉपर्टी टैक्स मुसलमानों से जो लिया जाता था उसे उस्र कर कहते थे। और खराज कर क्या होता है? तो गैर मुसलमानों से जो लिया जाने वाला भूमि का कर था उसे खराज कर यानी प्रॉपर्टी टैक्स, खराज कर गैर मुसलमानों से। फिर जकात कर क्या है? तो जकात कर जो है वो मुसलमानों पर लगने वाला धार्मिक कर था, जकात मुसलमानों पर लगता था। और जजिया कर जो था वो गैर मुसलमानों पर लगने वाला धार्मिक कर था, जो हिंदुओं और सिखों और जो भी अन्य धर्म के लोग भारत में उस समय रहते उस पर जजिया कर लगता था। और जो खम्स कर था वो कौन सा कर था? तो खम्स कर जो था, जो यह कर जो था लूटे हुए खजा खजानों तथा भूमि पर गड़े हुए खजाने पर लगने वाला कर था। जो प्राप्त संपत्ति थी यानी जो लूट था या खजाने में जो मिला था उसका एक बटे भाग, एक बटे जो पाँच भाग था वो सुल्तान को दिया जाता जिस पर सुल्तान का अधिकार था। और चार बटे जो पाँच भाग था वह सैनिकों को मिलता था। अगर सैनिक किसी युद्ध में लूट कर लाते थे या जिस व्यक्ति को घर में या उसकी संपत्ति में जो खजाना मिलता था उसका चार बटे भाग वो खुद रखता था।